फ्रेंड्स, पेट्रोलियम जेली यानी आम तौर पे जिसको हम Vaseline के नाम से जानते हैं, ये ज़्यादातर घरों में आराम से मिल जाती है, स्पेशली विंटर्स में। बट कई बार हमारे दिमाग में एक डाउट तो आता है कि ये इतनी सस्ती है तो पता नहीं काम की होगी कि नहीं होगी, इसको इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, मैं बता दूं कि पेट्रोलियम जेली का इन्वेंशन एटीन्थ सेंचुरी में हुआ था। इतने लंबे टाइम से जब कोई चीज़ मार्केट में चली आ रही है, हम सब उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो यूं ही नहीं हो सकता। मीन्स उसमें ज़रूर कोई ख़ास बात है, तभी तो अब तक मार्केट में रुकी हुई है, नहीं तो बाहर हो जाती। जो नॉर्मली होता है, जब चीज़ें लोगों को पसंद नहीं आती हैं तो धीरे धीरे वो मार्केट से बाहर हो जाती हैं। तो अगर आपके दिमाग में ऐसा कोई डाउट है तो उसको बिल्कुल निकाल दीजिए। Vaseline बहुत काम की चीज़ है। Hey guys, welcome back to Anu Amaya skin care और मैं हूं अनु। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Vaseline के कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग हैक शेयर करने वाली हूं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा because video बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। और ज़रा भी आपको लगे कि हाँ मैंने कुछ काम की बात बताई है तो प्लीज़ एक लाइक they दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, Vaseline के हैक शेयर करने से पहले मैं आपको एक Disclaimer देना चाहती हूँ। जो भी हैक मैं आपको शेयर कर रही हूँ, या तो आप घर में रह के इस्तेमाल करें, धूप में ना निकलें, या फिर बहुत बेहतर होगा अगर आप इसको शाम के बाद इस्तेमाल करें। पेट्रोलियम जेली में होते हैं मिनरल्स ऑयल, जो कि हमारी स्किन को डार्कर करते हैं अगर वो सनलाइट में आते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो फ्रेंड्स, इसका पहला हैक, आप अपने लिप्स को सॉफ्टन बना सकते हैं। आप इसके साथ थोड़ा सा शुगर इस्तेमाल कर लीजिए और अपने लिप्स पे अगर आप रब करते हैं तो जो आपके लिप्स पे डेड स्किन सेल्स इकट्ठा है वो निकल जाती है, आपके लिप्स सॉफ्टन बनते हैं। साथ ही साथ अगर उस पर किसी तरह का क्रैक हो रखा है तो वो भी सही हो जाता है। मीन्स आपको मिलते हैं ब्यूटीफुल पिंक और बहुत ही सॉफ्टन लिप्स। फ्रेंड्स, अक्सर जब आप नेल पेंट लगाते हैं तो हमारे क्यूटिकल्स पे लग जाती है, वो देखने में अच्छी नहीं लगती है। तो आपको करना क्या है, अपने क्यूटिकल्स पे Vaseline अप्लाई कर लीजिए। ये चाहे आपको जैसे भी कंफर्टेबल लगता हो, आप चाहें तो कोई ईयरबड ले सकते हैं, कॉटन बॉल ले सकते हैं, या फिर फिंगर की हेल्प से भी अपने क्यूटिकल्स पे Vaseline अच्छी तरह से अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद जब आप नेल पेंट का एप्लीकेशन करेंगे तो आपकी नेल पेंट बिल्कुल ख़राब नहीं होगी और रिजल्ट एकदम बढ़िया आने वाला है। हैक नंबर थ्री, अगर आप दो मुँहे बालों से परेशान हैं तो Vaseline आपको इस समस्या से भी छुटकारा दिला सकती है। आपको करना क्या है, ये मैं आपको करके बता रही हूँ। थोड़ी सी Vaseline लेनी है और अपने बालों के जहाँ पे आपके बाल दो मुँहे हो रखे हैं वहाँ पे इसको अच्छी तरह से अप्लाई कर लेना है इस तरह से।
आपको ये स्कैल्प पे नहीं लगाना है, सिर्फ बालों की लेंथ पे लगाना है। ऐसा आप कुछ दिन लगातार कर लेते हैं तो आपको दोमुहे बालों से पूरी तरह से छुटकारा मिल जाएगा। हैक नंबर चार, अगर आप क्रैक्ड हील से परेशान हैं तो Vaseline आपके हील्स को बहुत ही सॉफ्टन बना सकती है। आपको करना क्या है, पैरों पे इसको अच्छी तरह से अप्लाई कर लीजिए, दो से तीन मिनट के लिए हल्का मसाज दे दीजिए। उसके बाद आप कॉटन सॉक्स पहनिए, लेकिन याद रखिए सोने से पहले आपको ये करना है, जब तक आप जागते हैं तब तक सॉक्स पहन के रखिए, उसके बाद निकाल के ही सोना है। Because अगर हम सॉक्स पहन के सोते हैं तो ये हमारे हेल्थ के लिए सही नहीं होता है। आप इसको दिन में अप्लाई कर सकते हैं, दिन भर सॉक्स पहन के रख सकते हैं। आपकी जो फटी एड़ियां हैं यानी क्रैक्ड हील है, बहुत ही जल्दी मीन्स एक से दो दिनों में ही आपको डिफरेंस दिखने लगेगा। लेकिन अगर आप लगातार सात से आठ दिन लगाते हैं तो आपकी हील्स जो है पूरी तरह से सॉफ्टन हो जाएंगी। हैक नंबर फाइव, हम इसका इस्तेमाल एज ए मेकअप रिमूवर भी कर सकते हैं। फेस पे इसको अच्छी तरह से अप्लाई कर लीजिए, हल्का सा मसाज दे दीजिए, उसके बाद किसी कॉटन बॉल की हेल्प से या टिश्यू पेपर की हेल्प से इसको आप अच्छी तरह से रिमूव कर लीजिए। ये बहुत अच्छा मेकअप रिमूवर है, मेकअप को पूरी तरह से रिमूव कर देता है। बट याद रखना है कि मेकअप निकालने के बाद आपके फेस पे Vaseline लगी ना रहे। मीन्स मैं फेस की बात कर रही हूँ, आप बॉडी के दूसरे पार्ट में इसको लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप रेगुलर फेस पे Vaseline इस्तेमाल करते हैं और लगा के रखते हैं लंबे टाइम तक, तो ये आपके पोर्स को क्लॉग कर देता है। तो मेक श्योर कि मेकअप रिमूव करने के बाद आप फेस को कम से कम दो से तीन बार अच्छी तरीके से वॉश करें, इसको स्किन पे लगा के छोड़ना नहीं है। हैक नंबर सिक्स, आप इसको एज ए हाइलाइटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट इतना याद रखिएगा ये हैक आप विंटर्स में ही अप्लाई करें, समर्स में ना करें, नहीं तो Vaseline बह जाएगी और फिर वो आपको दूसरी प्रॉब्लम देगी, मीन्स आप परेशान हो जाओगे, फेस पे चिपचिपाहट हो जाएगी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आपको लेना है Vaseline और एज ए हाइलाइटर आप इसको इस्तेमाल करेंगे, बहुत कम अमाउंट में लेना है। ये बहुत बेहतर तरीके से काम करती है। ये देखिए मैं आपके सामने कर रही हूँ, ये बहुत बेहतर तरीके से वर्क करती है और एक परफेक्ट हाइलाइटर दिखाती है। देखिए ये मेरा साइन करने लगा है, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, Vaseline की हेल्प से आप अपने आई लेसेस को भी थिक बना सकते हैं, साथ ही इसमें साइन भी ला सकते हैं। आपको पुराना मस्कारा ब्रश ले लेना है, मीन्स जिसको आप यूज़ नहीं कर रहे हो, इस पे अच्छी तरह से Vaseline लगा के अपने आई लेसेस पे मस्कारे की तरह इस्तेमाल करना है, ये आंखों में ना जाने पाए। बाई चांस आपकी आंखों में चला भी जाता है तो अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए, ये आंखों के लिए थोड़ा सा नुकसानदेह हो सकता है। ये आप पर डे करेंगे तो आप कुछ टाइम में देखेंगे आपकी जो आई हैं वो थिक होने लगे हैं, साथ ही साथ उनमें साइन भी आ जाएगी। रात में लगा के आपको सोना है और सुबह इसको वॉश कर लेना है। फ्रेंड्स, आपके एल्बो, नीज या नेक अगर थोड़ी सी डार्क हो गए हैं, जो नॉर्मली सर्दियों में आप देखते हैं ड्राई स्किन की वजह से हो जाया करते हैं, तो आप इसका इस्तेमाल वहाँ पे भी कर सकते हैं। Vaseline की एक लेयर आप अपने इफेक्टेड एरिया पे लगाइए और इसको लगा के छोड़ देना है। ऐसा आप जब चार से पाँच दिन करते हैं तो आप देखेंगे आपकी ये स्किन सॉफ्टन होने लगती है और धीरे-धीरे इसकी जो डार्कनेस है वो भी रिमूव होने लगती है और आपकी स्किन इवन टोन बनती है। पूरा मेकअप करने के बाद अगर आपकी आईब्रोज थोड़ी सी डल दिख रही हैं, अपनी फिंगर की हेल्प से हल्की सी Vaseline लेके अपनी आईब्रोज पे इस तरह से लगा लीजिए। इस तरह से आपकी आईब्रोज पूरी तरह से सेट हो जाएंगी। मीन्स ऐसा नहीं लगेगा, कई बार होता है कि आईब्रोज खड़ी हो जाती हैं जब आपने लंबे टाइम से थ्रेडिंग नहीं कराई होती है, तो वो प्रॉब्लम भी खत्म होगी। साथ ही साथ आपकी आईब्रोज में चमक आ जाएगी, ये अच्छी तरह से हाईलाइट भी होने लगेंगी। फ्रेंड्स, अगर आपके नाखूनों की जो चमक थी वो कहीं चली गई है, नेल्स आपके येलोइश हो गए हैं और देखने में काफ़ी बुझे-बुझे लगते हैं, तो आप इसको अपने नेल्स पे लगाइए, अच्छी तरह से अप्लाई करिए, हल्का सा मसाज दे दीजिए। ऐसा आप अगर पर डे सोने से पहले करते हैं तो कुछ ही दिनों में आप देखेंगे आपके नेल्स काफ़ी हेल्दी हो जाएंगे, उनकी ग्रोथ भी फास्ट होगी। जो एक येलो कलर आ गया था नेल्स पे या फिर कई बार ब्लैकिश लगने लगते हैं, वो भी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। मीन्स आपको हेल्दी और बहुत ही ब्यूटीफुल नेल्स मिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं या फिर बाल बहुत ज़्यादा करली है और आप उनको स्ट्रेट करना चाहते हैं तो भी आप अपने बालों पे Vaseline का इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्की सी Vaseline लेनी है, इस तरह से हाथों पे रब करना है और अपने बालों पे इस तरह से लगा लेना है। इससे बालों में चमक आती है और ऐसा करने के बाद जब आप कॉम्ब करते हैं तो आपके बाल फंसते नहीं हैं और अच्छी खासी साइन भी देता है। ये, ये देखिए, अभी मैंने, अभी मेरे बाल थोड़े से वेवी लग रहे थे, अभी मैंने थोड़ा सा ही लगा है। ये देखिए, आपको बालों में डिफरेंस दिखेगा। बाल अगर आपके बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं तो भी ये नुस्खा आपके बहुत काम आ सकता है। ये आपके बालों को नरिशमेंट देता है, बालों को सॉफ्टन बनाता है, मैनेजेबल बनाता है। सो फ्रेंड्स, ये कुछ Vaseline के हैक्स थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं और इसके भी बहुत सारे ऐसे हैक्स हैं जो बताने बाकी हैं, लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए मैं इसको यहीं पे बंद करूंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आता है और, और आप चाहते हैं मैं इसके अगले हैक्स भी आपके साथ शेयर करूं तो आप COMMENT कीजिएगा, मैं अगला वीडियो बहुत जल्दी बना दूंगी। सो फ्रेंड्स, फिर से कहूंगी, वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत ख्याल रखें। Thanks for watching, bye bye.